तो सबसे पहले अपने को एसएल का प्रोविजन करना है, उसके बाद ट्रेड आगे बढ़ाना है। बिना एसएल के प्रोविजन के ट्रेड आगे नहीं लेके जाना है या ट्रेड ही नहीं लेना है। भाई अगर मेरी कैपेसिटी पाँच हज़ार खोने की है तो वो पाँच हज़ार भी खोते खोते मैं कम से कम दस ट्रेड तो लूंगी, लॉस नहीं हो। और उसके बाद अगर मैं देखूं तो यहाँ पे क्या मुझे सौ पॉइंट मिल गए हैं, एक सौ बीस पे बेचा है तो क्या मुझे मिल गया, तो सौ पॉइंट तो मुझे मिल गए। अब मेरा एसएल से वो डर खत्म हो गया कि मुझे लॉस होगा, होगा तो भी बहुत नॉमिनल होगा। अब यहाँ तक अगर मैं आके, नमस्ते फ्रेंड्स, मैंने अभी कुछ दिन पहले बैंक निफ्टी में 20 ईएमए का बैंड लिया था, तो मेरे पास क्वेरी आई कि हमें 5 ईएमए के बैंड पे भी चाहिए because that is good for scalping. तो आज मैं 5 ईएमए के बैंड पे बनाती हूँ, ये scalping में भी काम आता है और इंट्राडे के लिए भी काम आता है। देखिए ऐसा है, मूविंग एवरेज कोई भी ले, जब हम इंट्राडे करते हैं तो हम लोअर टाइम फ्रेम प्रेफर करते हैं, तो पाँच मिनट पंद्रह मिनट, मैं इससे तीन मिनट जा सकती हूँ, लेकिन वोलेटिलिटी बहुत बढ़ जाएगी, मेरे ट्रेड्स काफ़ी बढ़ जाएंगे। scalping के लिए ठीक है, लेकिन थोड़े एसएल ज़्यादा हिट होते हैं comparatively. Five minutes are much better, results भी अच्छे आते हैं। मैं ओवरऑल घर दो पैसा लेके जा सकती हूँ इन शॉर्ट। तो मैं फाइव ई एम ए भी आपको बता रही हूँ, लेकिन एक चीज़ बहुत ध्यान रखनी है, जब भी हम इंट्राडे करते हैं तो इंट्राडे के रूल्स होते हैं। एक तो हम बहुत बड़ा ट्रेड कर लेते हैं जो कि कैपेसिटी के बियॉन्ड होता है, तो जब एसएल हिट होता है तो वो हमसे बर्दाश्त नहीं होता। तो सबसे पहले अपने को एसएल का प्रोविजन करना है, उसके बाद ट्रेड आगे बढ़ाना है। बिना एसएल के प्रोविजन के ट्रेड आगे नहीं लेके जाना है या ट्रेड ही नहीं लेना है। एसएल कितना लेंगे, सबसे पहली बात वो पॉकेट पे डिपेंड है। अगर मैं सिस्टम की बात करूं तो सिस्टम मुझे बताता है कि मुझे इतना एसएल आएगा इस ट्रेड में, तो उस एसएल को उठाने के लिए मुझे कितनी क्वांटिटी करनी चाहिए, क्या मुझे आज ही ख़त्म कर देना है पैसा? भाई अगर मेरी कैपेसिटी पाँच हज़ार खोने की है तो वो पाँच हज़ार भी खोते खोते मैं कम से कम दस ट्रेड तो लूँगी। अब दस ट्रेड में पाँच हज़ार रुपये लग गए, मतलब पाँच सौ रुपये पर ट्रेड। अगर दस ट्रेड में भी पाँच हज़ार लग गए तो लेके साइड हट जाना है। ऐसे ही लाखों रुपए लॉस में नहीं लगाना है।
अगर एक भी ट्रेड में प्रॉफिट नहीं आता है, सोचो 10 ट्रेड करने के बाद एक भी ट्रेड में प्रॉफिट नहीं आता है, तो मतलब या तो हमने कहीं पे इमोशंस बीच में ले लिया और स्टॉप लॉस को बराबर हिट नहीं किया, या फिर हमने उसको ठीक से स्टडी नहीं किया। और अगर सब कुछ ठीक है और मार्केट में अगर वोलेटिलिटी कंटिन्यू है तो दो ट्रेड जाते जाते छोड़ दो। दो या तीन कंटिन्यू स्टॉप लॉस हिट हो गए, पंद्रह सौ रुपये टूट गए एक दिन में, छोड़ दो, इससे ज़्यादा नहीं करना है आज, बाद में देखेंगे। ओके, तो let us start कि हमें इसे करना कैसे है। तो मैं फाइव ई एम ए और इसका बैंड लूंगी हाई और लो का। तो बैंड में एक खास बात क्या है, ये कभी भी क्रॉसओवर नहीं लेंगे बिकॉज ये हाई और लो को पकड़ते हैं, तो कभी भी इनमें क्रॉसओवर नहीं आएगा। बैंड के बीच में जब जो रहता है तो हम उसे साइडवेज ही कहते हैं, और बैंड भी अगर फ्लैट रहता है तो हम उसे साइडवेज कहते हैं। तो बैंड मैं इसलिए प्रेफर करती हूँ क्योंकि बैंड जो है मुझे टर्न होते हुए दिखता है, मूव होते हुए दिखता है, मुझे रेंज के बाहर जब कैंडल निकलता है वो मुझे चाहिए, because according to me that is a breakout और ब्रेकडाउन। तो चलिए अभी हम चार्ट पे देखते हैं कैसे उसे प्लॉट करते हैं। तो देखिए इसमें हम कैसे करते हैं, हम ई एम ए डालेंगे, दो बार डाल देंगे, दोनों बार आ गया हमारे पास, एक एक्स्ट्रा आ गया तो इसे हम डिलीट कर देंगे। इसकी सेटिंग हम चेंज करते हैं, यहाँ पे जाएंगे, इसको फाइव कर देंगे और इसको कर देंगे लो, और स्टाइल में जाके कलर वही रखेंगे, थोड़ा सा इसको थिन कर देंगे बिकॉज ई एम ए है। और ये दूसरा वाला ई एम ए, इसको हम रेड कलर कर देंगे, थिन इनपुट्स फाइव और इसको हाई। ये कभी भी एक दूसरे को क्रॉसओवर नहीं करेंगे। अब फ्रेंड्स इसमें हम लेट अस से, जैसे मैंने बताया था, ये इतना गैप अप हुआ है तो we will wait for the market to settle. नीचे आया पूरा, यहाँ तक की वोलेटिलिटी है, आराम से ग्यारह सवा ग्यारह तक बैठिए, उसके बाद जब मूवमेंट आएगा तब देखेंगे। अभी तक कोई ऐसा नहीं है क्योंकि इतना बड़ा ये गैप आ गया तो मैं थोड़ा ट्रेड करना कम पसंद करती हूँ। अब यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर ये ग्रीन में ऊपर बंद किया है, इसका हाई ब्रेक नहीं किया है, राइट। फिर ये ग्रीन बंद किया है, सीधा गैप अप खोल के तुरंत नीचे उतार दिया है, तो मुझे बाय करने का चांस मिला ही नहीं होगा। ये क्लोज और यहाँ पे मुझे शॉर्ट का ट्रेड मिला होगा। तो अगर ये मुझे शॉर्ट का ट्रेड यहाँ पे मिला तो इसके साथ मेरा एसएल क्या होगा, मेरा एसएल डे हाई तो ले नहीं सकती, बहुत बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ जो बड़ी कैंडल होती है मैं उसे भी स्टॉप लॉस बना सकती हूँ। ये होता है टच एंड गो एसएल, मतलब अगर यहाँ पर मुझे एग्जिट करने का चांस नहीं मिलता है तो सीधा ऊपर चला जाता है तो टच एंड गो निकल जाएगा। अदरवाइज जो रेड लाइन है उसके ऊपर क्लोज देते ही मेरी शॉर्ट पोजीशन कट जाएगी। जब तक उसके ऊपर ये क्लोज नहीं देगा तब तक मैं शॉर्ट पोजीशन कट नहीं करूंगी। दूसरा, अब मेरा स्टॉप लॉस कितना है, यहाँ है, हमने लेटर से बेचा है 125 में और स्टॉप लॉस मेरा है 225, 100 पॉइंट्स के लगभग का स्टॉप लॉस है। तो जैसे ही मुझे 100 पॉइंट मिलेंगे मैं अपनी हाफ पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर दूंगी, जिससे क्या है कि अगर टच एंड गो में भी चला जाए तो मुझे लॉस नहीं हो। और उसके बाद अगर मैं देखूं तो यहाँ पे क्या मुझे 100 पॉइंट मिल गए हैं, 120 पे बेचा है तो क्या मुझे मिल गया, तो 100 पॉइंट तो मुझे मिल गए। अब मेरा एसएल से वो डर खत्म हो गया कि मुझे लॉस होगा, होगा तो भी बहुत नॉमिनल होगा। अब यहाँ तक अगर मैं आके देखूं तो ये पॉइंट है जहाँ, ये पॉइंट है जहाँ पे इसने क्लोज किया है ईएमए के ऊपर। आप पॉइंट देखिए, ईएमए का पॉइंट कितना है, हाई का 49081 और क्लोज कितने पे किया है 49088, मतलब हमारी पोजीशन क्लोज हो जाती है। उसके बाद भी हमने बेचा कहाँ था, हमने यहाँ पे बेचा था और यहाँ पे काटा, तो इसमें भी हमें कुछ ना कुछ मिला ही है। तो ओवरऑल नेट में हमें पैसा आया ही है, गया नहीं है। भले ही हमें 70-80 रुपए आए होंगे लेकिन आया ही है, गया नहीं है। ओके, अगेन
अगर आप भी Intraday ट्रेडिंग सीखना चाहते हो तो हमने आपकी फेवरेट Jyoti Budhia मैम के साथ मिलकर एक कोर्स डेवलप किया है। इस कोर्स में मैम ने हमें सिखाया है कि हम इंट्राडे बेसिस पर ब्रेकआउट ट्रेड्स को कैसे आइडेंटिफाई करें using open high, open low, short buildup and long buildup. अगर आप ये मेथड्स को करेक्टली अप्लाई करते हो तो आपके लिए प्रॉफिटेबल ट्रेड्स को स्पॉट करना बहुत ईजी हो सकता है। ये कोर्स हमारे प्लेटफॉर्म में सिर्फ 399 रुपीस में अवेलेबल है और डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर आप उसके लिए रजिस्टर कर सकते हो।
यहाँ पे नीचे बंद हुआ है, ऑलमोस्ट सेम लो है, फिर नीचे बंद हुआ है, यहाँ पे मेरा ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ है। अभी यहाँ पे अगर मेरा ट्रेड एग्जीक्यूट होता है, मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पे आएगा, क्योंकि बीच में मुझे कहीं कुछ दिख नहीं रहा है, ये स्टॉप लॉस बहुत बड़ा हो जाएगा। I will not take a trade again. इसके ऊपर ग्रीन बंद हुआ है, ग्रीन के ऊपर ये किया ट्रेड, let's say किया तो एसएल हिट हो गया। एक में पैसा आया नॉमिनल, एक में गया, ले दे के अभी तक कुछ भी हाथ नहीं आया, कोई बात नहीं, वी आर ट्रेडर्स, हमको जब भी अपॉर्चुनिटी मिलेगी हम छोड़ेंगे नहीं। फिर से क्लोज, फिर से अब यहाँ पे फिर एक ट्रेड आया, तो चलिए हम ये हमारा एक और ट्रेड बनाते हैं यहाँ पर, और फिर एसएल कितना आएगा इसका, ये हमारा लो है तो उसके हिसाब से ये हमारा एसएल है 941 या 940 और 49050, 110 पॉइंट का हमारा एसएल है। 110 पॉइंट ऊपर हम आधी प्रॉफिट बुक करेंगे, ये टच एंड गो है, अदरवाइज इसके ऊपर। तो क्या हुआ फ्रेंड्स, पूरी रैली देके गया है 2 बजे तक, इतनी अच्छी रैली दी है। यहाँ पे हिट हुआ है ट्रेलिंग एसएल, लेकिन हमने आधी प्रॉफिट तो यहीं बुक कर ली थी। ट्रेलिंग एसएल हमारा यहाँ पे हिट हुआ है अराउंड 250 के आसपास, जहाँ क्लोज दिया है सपोज 228 पे, तो भी अच्छा प्रॉफिट हमको मिल गया है 200 पॉइंट का। ले दे के 100 और 200, 150 पॉइंट तो करीब करीब मिल गए। ये मत कहना कि मैं 400 पे बेच देता, ऐसा कर देता, बोलना बहुत आसान है। रियल में इतना भी अगर होल्ड कर लिए तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी। ओके, चलिए आगे चलते हैं। ये इलेक्शन के दिन भी बहुत अच्छा काम किया था, जब इलेक्शन के रिजल्ट आए थे, गैप डाउन ओपन हुआ, इसका लो तोड़ा, भी एसएल तो मेरा यहाँ पे आएगा भैया। अभी एक ये इलेक्शन रिजल्ट्स हैं तो मार्जिन बढ़े होंगे प्रॉफिट के भी और लॉस के भी। कितना मार्जिन है, 51,100 और ट्रेड हुआ 50,300, एट, 800 पॉइंट्स का है। हिम्मत है तो करना, नहीं हिम्मत है छोड़ देना, मज़े लेना जब ऐसा वाला स्टॉप लॉस हो। फिर 800 पॉइंट पे जहाँ पे हमारा प्रॉफिट बने, आधी पोजीशन हल्की कर लेनी है, मिले 800 पॉइंट, पोजीशन कट गई। अब देखिए कहीं पे भी इसने ऊपर बंद दिया हो तो यहाँ पे आके इसने ऊपर बंद दे दिया, एग्जिट 2-3 थाउजेंड पॉइंट्स मिले हैं, नॉट बैड। उसके बाद ये यहाँ पे मुझे बाय सिग्नल भी दे रहा है, I can buy, but again my stop loss will be how much. 800 का तो मैंने देख लिया, अब मेरी हिम्मत के ऊपर बात है भैया, 800 तो चलेगा मुझे। ये है 400 और ये है 1200 के स्टॉप लॉस तो मैं नहीं दे सकती, दे सकते हो नहीं ना, फिर कोई चांस मिलेगा कम स्टॉप लॉस के साथ में, तब देखेंगे। यहाँ पे भी मिल रहा है लेकिन अगेन स्टॉप लॉस उतना बड़ा है, कम स्टॉप लॉस के साथ चांस मिलते हैं। यहाँ पे है स्टॉप लॉस, ये है आधा कॉस्ट टू कॉस्ट, मतलब ऑलमोस्ट यहाँ पे हम निकल गए, कुछ नहीं आया, फिर से बाय, तो ये हमारा लेट अस से बाय लेवल है। अब यहाँ पे क्या स्टॉप लॉस है, 400, तो 400 और 200 600, 800 तो सुबह उठाया ही था, प्रॉफिट भी अच्छा खासा आ गया। चार छः सौ का स्टॉप लॉस लेके चलिए आगे बढ़ते हैं। 600 पॉइंट ऊपर हमें हाफ प्रॉफिट बुक करनी है। क्या 600 पॉइंट ऊपर हाफ प्रॉफिट बुक हो गई? बिल्कुल हो गई, राइट। देखिए यहाँ पे कहीं पे भी एसएल नहीं लगा, यहाँ पे आके मेरा ट्रेलिंग एसएल हिट हो गया, तो भी पैसा आया ही है, गया नहीं है। तो उसके बाद अगेन वेट यहाँ पे दिखाया है, लेकिन फिर वापस खा गया वो। ओके, कोई बात नहीं, अब फिर से यहाँ पे हम ट्रेड ले सकते हैं। तो चलिए, इलेक्शन डे पे इसमें बहुत मज़ा आया था एक्चुअली देखा जाए तो इस टाइप की strategy पे जब रिजल्ट आ रहा था, ट्रेड बहुत फास्ट था। स्टॉप लॉस इसका हम यहाँ पे लेंगे करीब 600 पॉइंट। ऑलरेडी आज का दिन हम प्रॉफिट में हैं, तो थोड़ा 600 का रिस्क फिर से लेके काम कर सकते हैं। 600 ऊपर हमने हाफ पोजीशन कट कर ली, नो लॉस की पोजीशन में आ जाएंगे अगर हिट एंड गो है तो। कहाँ पे स्क्वायर ऑफ हुआ ट्रेड, सिस्टम ने जो मेरा ट्रेड स्क्वायर ऑफ किया यहाँ पे, तो इलेक्शन डे के रिजल्ट के दिन भी ये strategy काम करती है। अनफॉर्चुनेटली मैं इसे लाइव मार्केट में नहीं कर पाती हूँ आपके लिए रिकॉर्ड, लेकिन इसे प्रैक्टिस करिएगा और मुझे बताइएगा कि ये आपका सही जाता है या नहीं जाता है। अगर ये सही जाता है और बहुत ही छोटे से करिएगा, हो सके तो ऑप्शंस में काम करिए, जिससे क्या है कि आपको बड़ा लॉस प्रॉफिट ना हो। एक बार प्रॉफिट तो हमें छोटा ही आता है, लेकिन लॉस बड़ा हो जाता है, तो काम ऑप्शंस में ट्राई करिए। मैं ऑप्शंस पे भी बना दूंगी इसी टाइप से video, और देख लीजिएगा। लेकिन कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आपको इसका एडवांस वर्जन चाहिए, आपको कैसा लगा ये प्रोग्राम। तो भैया ये एक छोटा सैंपल है। चलिए आपके लिए मैं ऐसा एक काम करूंगी कि मैं किसी दिन लाइव मार्केट में ऐसा वाला रिकॉर्डिंग करूंगी और करके पोस्ट करूंगी, लाइव में नहीं दिखाऊंगी, लाइव मार्केट में रिकॉर्डिंग करके आपको पोस्ट कर दूंगी यूट्यूब पे, but live I can not. तो इसी के साथ आज का सेशन यहीं ख़त्म होता है। Thank you very much.